इस नुस्खे से सिर्फ आपको बोडी वाइटनिंग कहीं फाइदा नहीं होगा बल्कि आपको फाइदा होगा अगर आपको बोडी पर एकनी की प्रॉबलम है अगर आपको बहुत जादा पसीने से स्मेल होती है बोडी पर और आपको अकसर ठकान रहती है तो यह इन सभी ची लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करते हैं बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें आपकी धेर सारे प्यार के लिए थैंक्यू सो मच गाइज इस तरह नहने का एहसास आपके लिए ऐसा होगा जैसे आपने कोई आयरुएदिक इसपा ले लिया हो मैं यहाप पर प्रपेशन कर भी यूज़ कर सकती हो उसके अलावा आप जानते हैं जैसे चावल को साफ करने के लिए उसको सफेद करने के लिए नीमबू डाला जाता है इसलिए इसमें थोड़ा सा नीमबू का रस जरूर एड़ करे ताकि आपकी बोडी से मैल उत्रे और उसके अलावा हम आपकी थकान को दूर करने के लिए इसमें अड़ कर रहे हैं नमक वो भी 3-4 टी स्पून पूरा चमच नहीं और उसके अलावा हम इसमें अड़ करेंगे मिंट लीव्स ताजी यानि के पुदीने के पत्ते इस प्रपेशन को तयार करके आपको रख देना है नहाने से आदा घंटा पहले करके रख दीजेगा और जब आप नहाने के लिए जाएंगी तो इस पानी को अपने नहाने के पानी मैट करना है वो भी चान कर ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहो और आपको फ्रेश फील हो उसके अलावा मैं आपको बता दू कि इस पानी के फाइदे क्या-क्या है आ अगर आपको रात को सोनी की वज़ से मॉस्किटो बाइट सो गए है तो जो हमने मिंच लीव सिमेड किया यह उसको ट्रीट करता है इसकिन को हाइड्रेट करेगा यह पानी आपकी स्किन को टोन करेगा और अगर ब्लैक है प्रॉब्लम है ना कि सिर्फ इसकिन पर बल्कि करेगा आपकी स्किन रिजुवनेट होगी और आपकी स्किन जादा खेली-खेली नजर आएगी अगर आप दिन बर बाहर काम करते हैं तो इस टाइप से एक बार भी नहा लिए तो आपको खुद फील होगा कि आपने जैसे कोई बहुत ही अच्छा स्पालिया हो आई होब ग आप